स्वास्थ्य चर्चा कार्यक्रम में श्रोताओं, हमारा आज का विषय है मद्यपान और उसका स्वास्थ्य पर दुष्प्रभाव। आज इस विषय पर बातचीत के लिए हमारे बीच हैं डॉक्टर अरविंद कुमार सिंह। डॉक्टर अरविंद कुमार सिंह शहर के जाने माने गैस्ट्रोएंट्रोलॉजिस्ट हैं और आज हम बात करेंगे कि जो लोग अल्कोहल या शराब का सेवन करते हैं उसका क्या दुष्प्रभाव हमारे शरीर में होता है। डॉक्टर सिंह, कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद सर, मैं बहुत खुशी हो रही है सभी श्रोताओं के साथ जुड़ने के लिए।
डॉक्टर सिंह, हमारे उत्तराखंड की यदि बात करें तो अल्कोहल या शराब का जो कंजप्शन है बहुत ज़्यादा है अन्य जगहों के मुकाबले, और हम जानते हैं कि शराब या अल्कोहल के विषय में बहुत सारी गलत धारणाएँ भी हैं।
जी।
कुछ लोग इसे सेहतमंद मानते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि हाँ इससे नुकसान होता है पर उतना नुकसान नहीं होता है। आप क्या मानते हैं?
देखिए, ये सवाल बहुत ही अच्छा है। जो शराब का जो सेवन है वो निश्चित रूप से हानिकारक है, चाहे आप किसी भी मात्रा में लेते हैं। देखिए, कुछ पाश्चात्य देशों में कुछ रिसर्च हुई हैं जिनमें ये कहा गया है कि इतना अमाउंट लेना स्वास्थ्य के लिए अच्छा है, इतने से ज़्यादा लेना हानिकारक है। लेकिन हमारा ये मानना है कि किसी भी मात्रा में अल्कोहल लेना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। हमारे देश में जो बहुत सारी स्वास्थ्य समस्याएँ हैं जिनसे हम जूझ रहे हैं, जिसमें टीबी है, ट्यूबरकुलोसिस है, जिसमें माल न्यूट्रिशन या जिसको हम लोग कहें कि कुपोषण, हम लोग वैसे भी बहुत सारी बीमारियों से जूझ रहे हैं यहाँ पे, तो उसमें अल्कोहल भी एक अपने आप में ऐड हो जाता है। तो ये कहना कि किसी भी मात्रा में अल्कोहल हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा हो सकता है, ये बिल्कुल भी सच नहीं है।
डॉक्टर सिंह, आमतौर पर कहा जाता है कि पाश्चात्य देशों में तो अल्कोहल के कंजप्शन बहुत ज़्यादा है, वहाँ इसका उपभोग बहुत होता है। तो क्या हम ये कहें कि हमारे देश में और पाश्चात्य देशों में जो शराब के सेवन का तरीका है या जो क्वांटिटी वो लेते हैं या जो चीज़ें वो साथ में खाते हैं वो अलग हैं और हमारे यहाँ अलग है?
देखिए, एक चीज़ बहुत ही महत्वपूर्ण है जो अक्सर हमारे मरीज हमसे डिस्कस करते हैं, उसमें ये कहना है, कुछ लोग ये गलत भ्रांतियां दिमाग में रखते हैं कि देखिए साहब फला आदमी ने पूरी ज़िंदगी पी है, उसको कुछ नहीं हुआ। देखिए, ऐसा नहीं है। जो शराब का सेवन है उसका जो हानिकारक प्रभाव है वो बहुत सारी बातों पर निर्भर करता है। आप कितना अमाउंट ले रहे हैं, कितनी मात्रा में ले रहे हैं, आप कौन से टाइप का अल्कोहल ले रहे हैं। जैसे बात करें पाश्चात्य देशों में, वहाँ पे जो अल्कोहल होता है वो यूजुअली बहुत ही प्योरीफाइड फॉर्म होती है उनकी और फैक्ट्री से बन के आता है। हमारे यहाँ पे बहुत सारे लोग कंट्री लीकर या जिसको हम बोलते हैं देसी शराब पीते हैं। और बहुत सारे आपने सुना होगा अभी कुछ ही महीने पहले हमारे उत्तराखंड में काफ़ी बड़ी ट्रेजिडी हुई है दो, जिनमें बहुत सारे लोग शराब का सेवन, जहरीली शराब का सेवन करके मर गए थे। तो हमारे यहाँ पे कई बार जो अल्कोहल का कंट्रोल है वो नहीं हो पाता है और लोग देसी दारू का सेवन बहुत ज़्यादा करते हैं, जिसमें कई बार अल्कोहल की जो मात्रा, फिक्स मात्रा, निश्चित मात्रा होती है, कई बार उसको मेजर करना मुश्किल होता है। तो ये कहना कि जो पाश्चात्य देशों में इसका प्रभाव कम है, हमारे यहाँ ज़्यादा, ये काफ़ी हद तक ठीक है, क्योंकि हमारे यहाँ पे कुछ फैक्टर हैं। हमारे जो, हमारी जो बॉडी होती है वो हमारा बॉडी मास इंडेक्स कम होता है वहाँ से। दूसरी बात ये होती है कि हमारी फैट कंटेंट ज़्यादा होते हैं तो उसका अल्कोहल का इफेक्ट उसमें ज़्यादा होता है। हमारे यहाँ पे टीबी ज़्यादा है समाज में, तो वहाँ पे हम लोग ज़्यादा प्रोन होते हैं टीबी के लिए। हमारे यहाँ पे कुपोषण बहुत ज़्यादा है तो उसका भी एक प्रभाव होता है। और एक जो बहुत ही यूनिक बिहेवियर हमारे लोगों में देखा गया है शराब पीने में। वो ये देखा गया कि हमारे लोग जो है ना खाली पेट पीते हैं, उसके बाद खाना खाते हैं और साथ में धूम्रपान भी करते हैं। ये दो जो गंदी आदतें हैं वो अक्सर इसका अल्कोहल का प्रभाव को बढ़ा देती हैं।
तो डॉक्टर साहब, आमतौर पर ऐसा माना जाता है कि जो अल्कोहल है उससे लीवर संबंधी बीमारियाँ होती हैं और सिरोसिस के बारे में कहा जाता है, आपका क्या मानना है?
जी बिल्कुल सही बात है, लेकिन ऐसा नहीं कि शराब का सेवन केवल लीवर को खराब करता है। देखिए, टॉप टू बॉटम अगर मैं कहूँ, शरीर में दिमाग, इसके अलावा फेफड़े, लीवर, पेट की बीमारियाँ, मुंह की बीमारियाँ, कोलन की बीमारियाँ, बड़ी आंत की बीमारियाँ, इससे सारी बीमारियाँ होती हैं। अल्कोहल से सब कुछ होता है। जैसे हम लोग अल्कोहल का मस्तिष्क पे अगर उसका प्रभाव देखते हैं तो दो तरह के हम लोग प्रभाव देखते हैं इसमें। एक तो ये होता है कि जो इमीडिएट इफेक्ट है, यानी कि शॉर्ट टर्म लघु इफेक्ट उसका जो है, या दूसरा जो होता है लॉन्ग टर्म। लघु इफेक्ट में अगर पेशेंट बहुत ज़्यादा मात्रा में शराब का सेवन करता है तो उसकी वजह से उसको चक्कर आना, हड़बड़ाहट होना, या कई बार कोमा में भी चला जाता है, या कई बार उसको फिट्स आ सकते हैं। तो ये इसकी वजह से, या फिर अगर बहुत ज़्यादा उसने शराब का सेवन कर लिया है, उसको अल्कोहल टॉक्सिसिटी जिसको हम लोग बोलते हैं वो भी हो सकती है। एक दीर्घकालिक इफेक्ट यानी जो लॉन्ग टर्म इफेक्ट होते हैं वो उनमें जैसे माउथ का कैंसर है, मुंह के कैंसर है, गले का कैंसर है, लैरिंग्स का कैंसर है। इसके अलावा महिलाओं में खासतौर से अगर वो शराब का सेवन करती है तो उनमें ब्रेस्ट कैंसर का भी इफेक्ट देखा गया है। और इसके अलावा अगर हम बात करें पेट संबंधी बीमारियों की, तो उनमें जो सबसे मुख्य रूप से जो हमारा अंग प्रभावित होता है वो होता है लीवर। लीवर में भी देखा जाए तो फैटी लीवर होना, फिर लीवर की वजह से लीवर हेपेटाइटिस को हम अल्कोहलिक हेपेटाइटिस कहते हैं, या फिर लंबे समय तक अगर कोई आदमी अत्यधिक मात्रा में शराब का सेवन करता है तो उसकी वजह से लीवर सिरोसिस हो जाती है, यानी कि लीवर सिकुड़ जाता है, और जो अपने आप में एक फैटल बीमारी है। कभी-कभी लीवर में कैंसर का भी ये एक मुख्य कारण होता है।
तो डॉक्टर साहब, आमतौर पर ऐसा कहा जाता है कि याददाश्त पर भी इसका प्रभाव पड़ता है।
जी बिल्कुल सच बात है। तो दिमाग के कुछ हिस्से हैं जो अल्कोहल से खास तौर से इफेक्ट होते हैं, जैसे सेरेबेलम है, या जैसे मेमोरी है, या जो डिसीजन मेकिंग है, जो निर्णय लेने की क्षमता है, वो सभी कुछ इससे प्रभावित होते हैं।
तो अब हम विस्तार से इन पर चर्चा करेंगे। यदि हम अपने डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें, पाचन तंत्र की, तो किस तरह से प्रभाव डालता है अल्कोहल?
देखिए, अगर हम पाचन सिस्टम की बात करते हैं, जो हमारा आहार कैनाल है, अगर हम उसकी बात करते हैं तो उसमें मुंह से लेके और गुदा तक अल्कोहल के सारे इफेक्ट देखने को मिलते हैं। जैसे माउथ का कैंसर, मुंह का कैंसर होना, लैरिंग्स का कैंसर होना, फूड पाइप, खास तौर से हम ये देखते हैं कि स्टमक और इसोफेगस के कैंसर जो हमारे राज्य में अक्सर बहुत ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलते हैं, तो उनमें कहीं ना कहीं पे स्मोकिंग, धूम्रपान और जो हमारा अल्कोहल है वो भी काफ़ी हद तक रेस्पॉन्सिबल है। तो अगर मैं बात करूं पैंक्रियाज की, जो पैंक्रियाज एक ऐसा ऑर्गन है जो खाना पचाने में एक बहुत महत्वपूर्ण ऑर्गन है, उसके भी हम लोग दो तरह के इफेक्ट अल्कोहल के देखने को मिलते हैं। पहला इफेक्ट होता है एक्यूट पैंक्रियाटाइटिस, यानी कि अत्यधिक मात्रा में शराब पिया और एकदम से सडनली पेन होगा और पैंक्रियाज पे सूजन आ जाएगा। अगर ये पैंक्रियाटाइटिस काफ़ी सीवियर होता है तो इसमें मृत्यु दर बहुत बढ़ जाती है। 30 से 40 परसेंट पेशेंट को कई बार हम लोग नहीं बचा पाते हैं।
दूसरा जो इसका इफ़ेक्ट होता है पेंक्रियाज में होता है क्रॉनिक पैंक्रियाटाइटिस, यानी कि धीरे धीरे पेंक्रियाज खराब होना शुरू हो जाता है, उसके अंदर पथरी बन जाती हैं, जो पित्त पेंक्रियाज की नली होती है उसमें पथरी बन जाती है और जो मरीज़ का जीवन होता है यानी उसकी जो लाइफ क्वालिटी ऑफ लाइफ होती है बहुत ख़राब हो जाती है, उसमें लगातार दर्द रहता है पेट में, डाइजेशन भी उसका ख़राब हो जाता है। और एक महत्वपूर्ण पेंक्रियाज पे जो अल्कोहल का इफेक्ट है वो होता है पेंक्रियाटिक कैंसर। तो पेंक्रियाटिक कैंसर भी एक अच्छा मतलब एक बहुत ही दुष्परिणाम है अल्कोहल पीने का पेंक्रियाज पे।
जी।
इसके अलावा अगर हम बात करें कोलन कैंसर या रेक्टल कैंसर भी अल्कोहल से हो सकता है।
सकता है। डॉक्टर अरविंद, हम आमतौर पर देखते हैं कि शराब पीने वाले व्यक्ति का जो है कोऑर्डिनेशन भी गड़बड़ा जाता है, वो जजमेंट करने में भी उसको गड़बड़ियाँ होती हैं, मूड स्विंग की बात करते हैं, कई बार उसका जो व्यवहार है वो भी बहुत अजीब सा होता है।
जी जी बिल्कुल। जी।
तो क्या हम माने कि मस्तिष्क पर इसका काफ़ी दुष्प्रभाव देखने को मिलता है?
जी देखिए, अल्कोहल का डायरेक्टली इफेक्ट होता है। डायरेक्ट इफेक्ट मतलब अल्कोहल जो उसको जो मस्तिष्क की जो कोशिकाएं हैं डायरेक्टली उनको भी इफेक्ट करता है, या फिर अल्कोहल की बजाय इनडायरेक्टली मतलब अल्कोहल की वजह से जो न्यूट्रिशनल यानी कि जो हमारे सूक्ष्म कण हैं, जैसे विटामिन डिफिशिएंसी है, विटामिन की कमी होने से थायमिन की कमी है, अदर विटामिन की कमी भी देखने को मिलती है। सो हमारा जो ब्रेन है, हमारा जो मस्तिष्क है, वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली दोनों तरह से प्रभावित हो सकता है।
आमतौर पर ये मिथ है और लोग ये कहते हैं कि अगर हम बहुत कम मात्रा में शराब का सेवन करते हैं, वाइन का सेवन करते हैं, तो उससे जो है हमारी कार्डियक हेल्थ जो है, कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ है, वो बहुत अच्छी रहती है। तो ये कहाँ तक सही है?
हाँ देखिए, मैं समझता हूँ कि शराब को लेके कुछ भ्रांतियाँ हैं लोगों के दिल में और वो भ्रांतियाँ हैं जो दूर होनी चाहिए और उनको हमको दूर करना चाहिए। देखिए, कोई भी अमाउंट अल्कोहल है, कोई भी मात्रा अल्कोहल की मैं नहीं समझता हूँ कि बहुत शरीर के लिए अच्छा है। देखिए, कुछ रिसर्च हुई है, ये देखा गया है कि उनमें अगर 100 एमएल से कम अल्कोहल कंज्यूम करते हैं तो शायद वो हृदय के लिए शायद वो अच्छा है, लेकिन ऐसा नहीं है। देखिए, अपने शरीर के लिए अल्कोहल को अगर छोड़ दीजिए, एक अच्छा लाइफस्टाइल, गुड लाइफस्टाइल ही स्वास्थ्यवर्धक है। मैं नहीं समझता हूँ कि अल्कोहल कम मात्रा में लेना बहुत अच्छी बात है।
जी, अब हम रिप्रोडक्टिव हेल्थ की बात करते हैं। आमतौर पर हम ऐसा तो कहते हैं कि यदि महिला गर्भवती है तो उसको अल्कोहल का सेवन नहीं करना चाहिए, धूम्रपान भी नहीं करना चाहिए, लेकिन क्या ये पुरुषों में भी उनके जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है उस पर प्रभाव डालता है, उनकी जो परफॉर्मेंस है उस पर असर डालता है?
देखिए, बिल्कुल बहुत अच्छा सवाल है आपका ये। हम अक्सर देखते हैं कि जो महिलाएँ शराब का सेवन करती हैं, ख़ास तौर से जब वो गर्भावस्था में होती हैं, शिशु पे उसका बुरा प्रभाव पड़ता है, बल्कि उसमें कुछ विकार भी पैदा हो जाते हैं, आनुवंशिक विकार, मतलब जो उसके बॉडी फेस है या बॉडी की स्ट्रक्चर है या फेस की जो चेहरे की स्ट्रक्चर भी बिगड़ सकती है बेबी की। और इसके अलावा अगर हम बात करें पुरुषों में, देखिए जो शराब होती है, अल्कोहल होता है, उसका जो पुरुष के टेस्टीज होते हैं, उन पे दो तरह से प्रभाव पड़ सकता है। डायरेक्टली भी अल्कोहल उनको अफेक्ट करता है कि जो कोशिकाएँ होती हैं जो स्पर्म को प्रोड्यूस करती हैं उन पर डायरेक्ट इसका इफेक्ट होता है। दूसरा क्या होता है इनडायरेक्टली, जैसे सपोज करिए कि कोई अल्कोहल का कंजम्पशन बहुत ज़्यादा करता है और लीवर पे प्रॉब्लम आ गई है, तो लीवर की वजह से जो हार्मोन्स बन रहे हैं उनका इम्बैलेंस हो जाता है, वो गड़बड़ हो जाते हैं और उसकी वजह से भी उनका रिप्रोडक्टिव हेल्थ अफेक्ट कर सकता है। तो जिसे हम बोलते हैं इम्पोटेंसी, वो भी अल्कोहल से संभव है, या शुक्राणुओं की कमी होना, या जो हमारी माताएं हैं वो भी गर्भावस्था में नहीं पहुंच पाती हैं, तो ये कुछ इसके इफेक्ट डायरेक्टली व इनडायरेक्टली अल्कोहल के रिप्रोडक्टिव सिस्टम पे हो सकते हैं।
यानी महिलाओं में भी और पुरुषों में भी बांझपन की जो समस्या है, मिसकैरेज की समस्या है, ये सब हो सकती है।
जी, दोनों को। जी, बांझपन के जी बिल्कुल हो सकती हैं, बिल्कुल हो सकती
डॉक्टर साहब, हड्डियाँ हमारे शरीर का एक बहुत महत्वपूर्ण अंग है और उनका स्वास्थ्य किस प्रकार से प्रभावित होगा यदि व्यक्ति अल्कोहल का प्रयोग करेगा?
हैं। जी बिल्कुल, देखिए जो हम लोग अक्सर अपनी प्रैक्टिस में देखते हैं कि बहुत सारे लोग जो अत्यधिक मात्रा में शराब का सेवन करते हैं, अक्सर उनका स्वास्थ्य अच्छा नहीं होता है। उनमें देखा जाए तो उनकी मसल मास उनका बहुत कम होता है, यानी कि जो उनकी मांसपेशियाँ होती हैं वो कमज़ोर हो जाती हैं। उसका कारण डायरेक्टली सीधे तरह से अल्कोहल की वजह से भी हो सकता है, या वो अत्यधिक सेवन की वजह से बहुत फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर पाते हैं तो उसका भी इनडायरेक्टली इफेक्ट हो सकता है। इसके अलावा जो हड्डियाँ होती हैं, हड्डियाँ भी अत्यधिक अल्कोहल लेने से कमज़ोर हो जाती हैं। उसका ये कारण हम मान के चलते हैं कि जो अल्कोहल होता है उसमें कुछ विटामिन डी या जो कैल्शियम का जो मेटाबॉलिज्म हमारे शरीर में हो रहा है वो अल्कोहल से इफेक्ट होता है, और उसकी वजह से जो अल्कोहल लेने वाले लोग होते हैं उनमें ऑस्टियोपोरोसिस, जिसे हम बोलते हैं हड्डी कमज़ोर होना, और जो हड्डी के टूटने की टेंडेंसी होती है, यानी कि रिस्क फॉर बोन फ्रैक्चर भी बढ़ जाता है।
तो डॉक्टर साहब, हम देख रहे हैं कि देश में युवाओं के बीच, लड़कों के बीच में और लड़कियों के बीच भी शराब का सेवन जो है बहुत प्रचलन में है। ऐसा क्यों है कि एक व्यक्ति शराब की ओर आकर्षित क्यों होता है, उसमें ऐसा क्या है?
देखिए जी देखिए मैं आपको एक इसमें बहुत ही अच्छी जो एक रिसर्च हुई है अभी रिसेंटली उसके बारे में बताना चाहूँगा। वो आपने जो शुरुआत में एक सवाल पूछा था कि जो हमारे पाश्चात्य देश हैं और हमारे भारतीयों में क्या डिफरेंस है। देखिए अगर मैं बात करूँ 1970 से लेके और 1990 या 2000 तक की, तो उसमें एक बड़ा ही यूनिक पैटर्न देखा गया है कि उनके यहाँ पे शराब का सेवन धीरे धीरे कम हुआ है और हमारे देश में इसका शराब का सेवन बढ़ा है। और जो दूसरा प्रभाव देखा गया वो ये देखा है कि पहले जो शराब का सेवन था वो ज़्यादातर बाई फोर्टीज या फोर्टी के बाद में, चालीस के बाद में लोग ज़्यादा लेते थे, लेकिन आज के समय में हम देखा है कि हमारे जो जो युवा जनरेशन है, हमारे जो युवा हैं इस समय, वो शराब का अत्यधिक सेवन कर रहे हैं। देखिए इसमें बहुत सारे कारण हो सकते हैं। एक उसमें है कि आपस में प्रतिस्पर्धा होना, रोजगार की कमी होना, या कई बार पीयर प्रेशर के साथ वाले बच्चे हैं कहीं हॉस्टल में रहते हैं या उसको देख के कई बार ये सब चीज़ें, तो इसको मतलब मेरे हिसाब से तो ये मल्टी फैक्टोरियल है, एक कोई भी एक कारण की तरफ आप उंगली नहीं कर सकते कि इसकी वजह से बड़ा है। तो ये कल्चरल और जो हमारी जो हमारे सांस्कृतिक मूल्य चेंज हुए हैं उसका भी एक कारण हो सकता है ये।
लेकिन ये बहुत अच्छी बात नहीं है।
जी बिल्कुल, ये बिल्कुल स्वास्थ्य की दृष्टि से बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है।
आपने शुरू में जिक्र किया था तो अल्कोहल के साथ यदि सिगरेट हम लेते हैं तो ये तो ये तो बहुत बड़ा एक डेडली कॉम्बिनेशन है।
देखिए ये बहुत ही खतरनाक इसका मिक्स मिश्रण है जो हम लोग अपने भारतीयों में देखते हैं कि वो जब भी शराब का सेवन करते हैं तो देखिए सबसे पहले तो हमारी जो शराब है उसकी क्वालिटी हमें पता नहीं कि वो किस टाइप की क्वालिटी ले रहे हैं। दूसरी बात, जो खासतौर से जो लोअर और मिडिल जो क्लास है हमारे भारतीयों में, वो शराब का जब सेवन करते हैं तो बहुत अधिक मात्रा में करते हैं, रेगुलेटेड नहीं है उनका कि हम कितना अमाउंट ले रहे हैं। तीसरी बात यह है कि उनको ये नहीं पता होता कि हम खाना खा रहे नहीं खा रहे। कई बार जिसको हम बोलते हैं बिंज ड्रिंकिंग, मतलब दो तीन दिन के लिए लगातार ड्रिंक करना, जो कि स्वास्थ्य के लिए सबसे ज्यादा हानिकारक है। और तीसरी चीज जो इसमें इंपॉर्टेंट हो जाती है कि वो है कि धूम्रपान के साथ शराब पीना। देखिए ये अगर धूम्रपान के साथ शराब पीते हैं तो इसमें जो कैंसर का रिस्क है वो कई गुना तक बढ़ जाता है। और जो दिमाग, खासतौर जिसको हम बोलते हैं सेरेब्रल स्ट्रोक, यानी कि लकवा आना, दिमाग में लकवा आना, या जैसे कि हार्ट अटैक आना, हार्ट और लकवा आने की जो दर होती है अगर कोई आदमी शराब के साथ उसका सेवन करता है सिगरेट का, वो कई गुना तक बढ़ जाता है।
डॉक्टर साहब, कई लोग ब्रह्म मुहूर्त में भी शुरू कर देते हैं पीना।
ये इस टाइप का पैटर्न हमारे यहाँ अक्सर देखा जाता है, खासतौर से हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में जो लोअर मिडिल क्लास होता है कि वो लोग जो इसके लिए एडिक्टेड हो चुके हैं, देखिए उनके लिए कोई समय नहीं होता है, वो कभी भी शुरू कर सकते हैं। और ये एक्चुअली देखा जाए तो ये बहुत ही हार्मफुल इफेक्ट है अल्कोहल का, जिसमें उसका शरीर के अलावा जो उसका डेली काम करने की क्षमता है, जो उसकी क्वालिटी ऑफ लाइफ है, जो उसकी जिम्मेदारियां हैं समाज के प्रति, फैमिली के प्रति, परिवार के प्रति, वो सब अफेक्ट होती हैं। तो देखिए इस तरह का जो ये सेवन है ये निश्चित रूप से शरीर के साथ साथ में समाज के लिए भी हानिकारक है।
तो डॉक्टर साहब, अंत में थोड़ा बताएं कि आप क्योंकि लंबे समय से प्रैक्टिस कर रहे हैं, आपके पास इस तरह के पेशेंट्स आते हैं, तो क्या शराब छोड़ी जा सकती है?
जी। देखिए बिल्कुल निश्चित रूप से अगर इच्छा शक्ति है किसी के अंदर तो शराब छोड़ी जा सकती है। इसके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है, वो होता है कि सपोर्ट सिस्टम, मतलब जो आदमी इस समय शराब पी रहा है और को उसकी वजह से डिजीज़ हो रही है, उसका स्वास्थ्य प्रभाव पड़ रहा है, तो हम उसको एक आदत ना मान के एक मरीज की तरह ट्रीट करें, मरीज की तरह उसका इलाज कराएं, उसके साथ सिंपैथी रखें और उसको एक मरीज की तरह डॉक्टर से परामर्श लें। देखिए बहुत सारे सेंटर हैं ऐसे जहाँ पे इस तरह की हेल्प होती है, हेल्पलाइन है बहुत सारी, बहुत सारे ग्रुप हैं ऐसे, एनोनिमस अल्कोहल एनोनिमस ग्रुप हैं जहाँ पे बहुत सारे लोगों का अच्छा इलाज होता है, उनकी काउंसलिंग होती है। अक्सर क्या देखा जाता है कि जो आदमी लगातार ड्रिंक कर रहा है और एकदम से ड्रिंक को छोड़ देता है, शराब को छोड़ देता है, कई बार ना उसको अल्कोहल विड्रॉल सिम्टम होते हैं। मतलब जैसे किसी ने दो दिन पहले लिया और एकदम से ड्रिंक बंद कर दिया तो पेशेंट को हड़बड़ाहट होती है, बीपी बढ़ जाता है, बेचैनी होती है, हाथ पैर कांपने लगते हैं, डिसीजन मेकिंग गड़बड़ हो जाता है। तो वो क्या करता है कि फिर से ड्रिंक लेगा उस चीज़ को कम करने के लिए। अगर ऐसी स्टेज में अपने चिकित्सक को दिखाया जाए जो इस चीज़ों को इलाज करने में सक्षम है, जहाँ पे भर्ती की सुविधा है, अगर लगता है कि मरीज खा पी नहीं रहा है, तो ऐसी अवस्था में अगर शुरुआत में हम पेशेंट को रोक लेते हैं और उसको ट्रीटमेंट देते हैं तो निश्चित रूप से जो लॉन्ग टर्म रिजल्ट हैं, दूरगामी परिणाम जो इसके होते हैं, वो निश्चित रूप से अच्छे होते हैं।
तो डॉक्टर अरविंद कुमार सिंह, आज आप हमारे स्टूडियोज में आए और आपने हमारे श्रोताओं को बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी कि शराब के स्वास्थ्य पर क्या दुष्प्रभाव होते हैं। उम्मीद है कि हमारे श्रोताओं ने इस कार्यक्रम को बहुत गौर से सुना होगा और इससे लाभ प्राप्त करेंगे। स्टूडियोज में आने के लिए डॉक्टर सिंह आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद सर।